एक शरीर और दो आत्मा का भूतिया कनेक्शन क्यों बदला लेने वापस आई अर्फान की आत्मा आत्मा ने लगाई अपने इंसाफ की गुहार मरने के बाद भी इर्फान ने लगाई पुकार विज्ञान को जुटलाता अर्फान का साया न जुट न फसाना एक सची घटना आधुनिक्ता के इस युग में क्या विश्वास किया जा सकता है कि किसी की आत्मा किसी दूसरे वेक्ति के शरीर में प्रवेश करके खत्यारों का खुलासा करे क्या विज्ञान के इस युग में ये कल्पना की जा सकती है कि जे शक्स का murder करने का आरोप है murder के बार जे शक्स को नदी में फिक दिया गया उसके शव को मगर मचो ने खा लिया उस शक्स की आत्मा अपने कातिलों के खिलाफ गवाही दे रही है आधोनिक्ता के इस युग में क्या विश्वास किया जा सकता है कि किसी की आत्मा किसी दूसरे व्यक्ति के शरीर में प्रवेश करके हत्यारों का नाम बताए क्या विज्ञान के इस युग में ये कलपना की जा सकती है कि जिस शक्स का मॉजर तरने कारोप है मॉजर के बाद जिस शक्स को बेतवा नदी में फेक दिया गया उसके शव को मगर मचो ने खा लिया वो शक्स की आत्मा अपने कातिलों के खिलाफ गवाही दे रही है मितक की आत्मा अपने कातिलों का नाम खोल कर बता रही है इस पर हम भी यकीन नहीं करते थे लेकिन एक विडियो सोशल मीरिया पर तेजी के साथ वारल हो रहा है जिसमें मितक की आत्मा एक युवा के अंदर चली जाती है और उसके बाद मितक की आत्मा की ही आवाज में कातिलों का नाम बताती है मितक की आत्मा पुलिस से गुहार लगा रही है कि हमारे कातिल आखिर गिरबतार क्यों नहीं हो रहे यकीन नहीं होता लेकिन ये सच है क्या है ये पूरा मामला देखिए जासी से हमारे समधाता सुल्तान आबदी की ये खास रिपोर्ट मामला शहर कोतवाली थाना शेतर के अंतरगत औरचा गेट का है जहां दो हफ़ते पहले इर्फान नाम का एक शक्स अपने घर से बाहर गया था जो दोबारा वापस लोटा ही नहीं कई घंटे और दिन बीत जाने के बाद जब इर्फान वापस घर नहीं आया इसके बाद परीजनों ने इर्फान की तलाश शुरू कर दी पिछले दो हफ़ते से लगातार परीजन इर्फान की ये सोच कर तलाश कर रहे थे कि Idफान कहीं गया होगा अपने दोस्तों के साथ कहीं खुम रहा होगा कई दिन तक जब इर्फान का कोई पता नहीं चला इसके बाद इर्फान के चाचा ने पूरे मामले की शिकायत मोट कोटवाली में कि बीते 16 सितंबर से इर्फान का कोई सुराग ना तो परीजन लगा पा रहे थे और ना ही पुलिस को पता चला कि इर्फान आखिर है कहा इर्फान के संदिक दहालत में लापता होने के मामले में सबी को हैरान कर देने वाला वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हुआ जिसमें दावा किया गया जो शक्स अपने कतल की कहानी बता रहा है जो शक्स अपने कतल के आरोपियों के नाब बता रहा है जो शक्स अपने कतल के गबाही दे रहा है दरसल उस वेक्टिक के अंदर अर्फान की आत्मा आ गई है अर्फान की आत्मा खुलकर अपने कातिलों का नाम ले रही है अर्फान की आत्मा पुलिस अधिकारियों को बता रही है कि हमारे कातिल शाग लोड है जिनको गिरफतार कर लो आरोप लगा है कि बहनोई शहीद समेट चार लोगों ने उसको शहर कोतवाली से मोट कोतवाली शेतर में ले गए जहां चारों ने मिलकर उसका रसी से घला दबाया इसके बाद उसके हाथ पैर बांद कर बेतवा नदी में फेक दिया बेतवा नदी में इस मगरमच काफी समय से ज्यादा है मगरमचों ने अर्फान के शरीर को पूरी तरह से खा लिया था यानि मगरमचों ने अर्फान को अपना निवाला बना लिया वहीं भतीजे इर्फान की मोच कोटवाली में गुमशुद्गी दर्श करवाने वाले जालान जिले के निवासी चाचा शाहिद कुरैशिका इर्फान के ही पिता समेट परिजनों पर आरोप है कि घर में काफी बड़ी मात्रा में सोना निकला था घर में ख़जाना निकलने की भनग इर्फान को लग गई थी इर्फान पूरे मामले को कहीं बता ना दे इसको लेकर इर्फान के ही पिता समेट अन्ने आरोपियों ने उसकी हत्या कर शर्फ को बेतवा नदी में फेक दिया इर्फान की हक्तिया कर शर्फ को बेतवा नदी में फेक दिये जाने का वीडियो सोशल मीडिया में वारल होने के बाद मामले की शिकायत करने अब इर्फान के पिता भी स्स्पी कारल्ले पहुंच रफान के पिता ने कहा मैं अपने बचाव में S.P. को प्रात्ना पत्र दे कर बताया है कि उनका बेटा दो हफ़ते पहले घर से किसी काम से गया था जो अब तक लोटा नहीं है आगे अधान का मैं अब कि नाम क्या अपका अब शब्र हो चापका नाम क्या ऐसे फारा का इंड़ा अब अब कर आई कराएं आगरा मौड में अपनायी कंवाएं व्यूजब जाता था ङी उवरे, मलगता है शुवख जाता हुख जाता है कि इस जाली बारे नि जाता था और यहां कि अलाठी कि अज़ कुछ कुह कुछ के रहे हैं हम उता है, मारे भालता सहीसलामद हो तो जाता है, यह रहा यहां कि आखा गाई है Ł Politics, जाता है दासी देवाए गुगाँ गर्से गायब इसके समंद में आज इसके पिताजी ने तहरीर दिये इसके गुमसुदगी दर्ज कराते हुए इसको खुजने का प्रयास किया जा रहा है कि नाम क्या आपका कहा रहते हैं हम जालून रहते हैं हमारे मसला हो गया है उसको मार दिया गया है कितने दिन से पंदा दिन से करीब लापता है हुए हम कुरिस में गया है कोई सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब कर दोस्ति नहीं होगी है कि अभी एक वीडियो वायरल हुआ है यह लड़का कहा का है जांकारी मिलिया नहीं है लड़का लहने माला हुए कि वीडियो मुझे बता रहा है कि साकेन नाम का है मारा जीजा रभाय लड़किश के दोस्ति तयार है उसको मारा है कि इस सब्सक्राइब कि बता नहीं है उसको राजपते चल गया तक यह हम पता ना थे वीडियो किसी को भार बता नहीं दे पागल टाइप कर दूए कि पता नहीं कि पता नहीं वीडियो में और क्या बता रहा है कि उसको नदीमें फेसा अगे कि पता रहा है कि निकल रही है वह हुआ हम चाहते है कि इनसा इंसा मिलें कि अंधाइसा बात करता था सब को मालब पूरी जहांसे के मालम सिंद्स वास्पार आपको ये वाइल वीडियों पर पर सो पहले पर जो पन्दाइन से लपता है दो दिन पहले जानकारी मिलिए विद्स मौंड गये बो जो घर आयां रहां ते रहां थी आव बहुत है नहीं तिराने वह जाए मुझा बाले वह नहीं जाए ने हैं? दो गाया चातानि दो, वा मंतिया। को बने इंदो आपने मारीenne लावी होगोरे, ले की लाशे अपने मारीे, लाए लाविसाज दोत click nú भ्हुष बावा रहा रहाु हो लाविशा, लाविशाया कर दो dau होग अंपैजी करूंभ बागों कंट के यह भी पताला कुळाई ट27 झाफर लूर भीज़र भीज्स का उंस्थमा्UST ईभानिका कुए अधिवानगे, जब तो बचगिया है और प्रोस्या अभी आससे मरवादिया रुनके कौणे आटाती कुए बचले लो अलगे लोmanship को किए दूरा इसे मरवादिया हमाल हम क्रह्ते करे दो कि अन्माटे कर और रखास सऺहला दृओन ने पतु नो में था टीज नहीं बर्था नहीं नहीं था जाए है만 पिल ममाजे श्रुषी आर गाइना हो पिलेशे वी जी नहीं था भाइना है खाल जाना के नहीं खाए मागबंदेश कर लिया माँने हों लुषाए मितक का पिता का कहना है कि उनका बेटा मजदूरी करता था ऐसे में अक्सर कई कई दिन तक बाहर रहता था इस बार भी बेटा मजदूरी करने गया जो अब तक लोट कर वापस नहीं आया जिस तरह से इर्फान लापता हुआ उसको लेकर अब शहर कोतवाली पुलिस से लेकर मोच कोतवाली पुलिस इर्फान की तलाश कर रही है इर्फान जिन्दा है या मुर्दा इसको लेकर फिलहाल गह पाना मुश्किल है क्या वाकई में इर्फान खजाने के बारे में जान गया था जो उसके घर से निकला था क्या वाकई में इर्फान की हत्या करती गई उसकी आत्मा अब मोच कोट वाली शेत्र में रहने वाले क्यूब के अंदर जाकर अब इर्फान की तोतली भाशा में कातिलों का नाम बता रही है क्या इर्फान के पिता बहन, बहनोई संदे के घिरे में है या फिर इर्फान का चाचा कोई बड़ी कहारी गड़ रहा है आत्मा की गवाही से जुड़ी इस संसनी खेज बांगी में तमाम ऐसे सवाल हैं जिनका पुलिस को पता लगाना बेहत सरी है और इस बाबत SSP का कहना है कि मामने में गुमशुदगी दर्श कर ली गई है लाफ़ता इर्फान के तलाश में पुलिस के टीम लगातार लगी हुई है इस कहानी में कई रोमांचक मोड और कहीं न कहीं देहशत भरे मोड भी सामनी आ रहे है लेकिन सच्चाई क्या है वो तो इर्फान का अगर शम मिले तो ही पता चल पाएगी या फिर वाकई अगर इस पूरे मामले में सच्चाई है कि रफान के घर पर सोना निकला था पिता नहीं हत्या की है तो अगर पुलिस कडाई से पूश्टाज करती है और इसका खुलासा होता है तब ही इस पूरे मामले में दूद का दूद और पानी का पानी हो पाएगा लेकिन जिसने ये कहानी सुनी है उसके रॉंक टे खड़ी हो गए है और पूरे इलाके में इस कहानी से देहशत का महल बढ़ा हुआ है